Hello my dear students, बिटा आज हम chapter 2 का next passage रेट करेंगे Then Aunt Polly here of a new medicine called painkiller Aunt Polly ने एक नई दवाई के बारे में सुना जिसको painkiller कहते हैं She tasted it and felt satisfied उन्होंने उसको टेस्ट किया और संतुस्ट महस्तूस किया It was a good, strong and fiery medicine ये एक बहुत अच्छी, strong और एक जोशीली टाइप की दवाई थी She gave up all other cures and decided to try the painkiller उन्होंने बाकी सभी दवाईउ को छोड़ कर painkiller देने के लिए decide किया She gave Tom a teaspoon full and washed him anxiously उन्होंने Tom को एक teaspoon भर कर वो दवाई दे दी और उसको चिंता के साथ देखने लगी There was a magical change in Tom's condition अब Tom की स्थिती के अंदर एक चमतका सा परिवर्तन आया A fire seems to have been lit inside him उसके अंदर एक आग सी जलने लगी He did not seem gloomy or less less anymore अब वो बिलकुल भी सुस्त महसूस नहीं लग रहा था अब वो चुस्ती पूर्वक अपना जो उसा था वो दिखा रहा था Now Aunt Polly was not worried about Tom अब Aunt Polly जो थी वो Tom के बारे में चिंते नहीं थी The next day Tom did not have anything to do and was bored अब अगले देन जो Tom था उसके पास करने को कुछ नहीं था और वो bored हो रहा था He was looking for some distractions अब वो कुछ ऐसा सोच रहा था जिससे की उसका मन बहल जाए He wondered what he could do अब है सोच रहा था कि वह ऐसा क्या करे Finally he hit upon a plan of pretending to be fond of painkiller अब उसने एक ऐसा plan बनाया जिससे की वो painkiller के शोकीन होने का बहना बनाए He would not stop asking for it and it became quite a nuisance अब वो उसके बारे में बाते करना बंद ही नहीं कर रहा था और ये उनके लिए आंट के लिए एक उपद्रवजा बन गया था Finally Aunt Polly told him to help himself from the bottle and not bother her उन्होंने अब Aunt Polly ने उसको कहा कि वह उसको परेशान ना करे और वो खुद ही जाकर bottle से उसको ले ले If it had been Tom's brother said she would not have been worried यदि उसकी जगे उसका भाई सेड हो था तो Aunt Polly इतनी चिंतित नहीं होती But as it was Tom, she was a little suspicious लेकिन ये Tom था इसलिए Aunt जो थी वो थोड़ी उसके लिए चिंतित थी So she washed the bottle carefully इसलिए वो bottle को ध्यान से देख रही थी She found that the liquid in the bottle was disappearing slowly उन्होंने देखा कि जो bottle थी उसमें से liquid धीरे धीरे खतम हो रहा था So she relaxed इसलिए वो आराम से पैठी थी आराम से मतलब उसको टेंशन नहीं ले रही थी She had no idea that the boy was manding a crack in the floor with it उनको इस बात का बिलकुल भी अंदाजा नहीं था कि वो जो शरार्ती लड़का था वो दिवार के अंदर फर्स के अंदर एक crack बना रहा है एक दरार बना रहा है इसके साथ One day Tom was in act of closing the crack when his aunt yellow cat came along एक दिन टॉम एक दरार को उस दवाई की हैब से भर रहा था थभी aunt की पीली बिल्ली वहाँ पर आ गई ही पर वो थोड़ी घुर रही I am the medicine greedily as if asking for it उन्होंने उसने बिल्ली ने उस दवाई के उपर ऐसे आखे गड़ा रखी थी जैसे की वह उसकी demand कर रही हो Tom said warningly do not ask for it unless you want it Peter Tom ने उसको warning देते हुए कहा कि Peter तुमें इसके बारे में तब तक नहीं पूछना है जब तक तुमें इसकी ज़रत ना हो Peter signified that he did want it Peter ने ऐसे indicate किया जैसे की उसे ये चाहिए So Tom hesitated no longer इसलिए टॉम को आप बिल्कुल भी हिचकिठाट नहीं हुई He was Peter's mouth open and poured a generous amount of painkiller down his throat अब Peter ने क्या किया उसको एक मौका मिल गया उसने उसका मुह पकड़ा और उसके अंदर painkiller की एक जादा मात्रा डाल दी The effect was instant and electric अब जो परभाव था वो तुरंथ हो गया और बहुत जादा मतला electric type से था जैसे की बिचली on करते ही तुरंथ उसके अंदर current आ जाता है तो इसी तरह दे उस दवाई ने effect किया Peter sprang a couple of yard in the air utter a war hoop and set off round and round the room अब जो पीटर था जो बिली थी उसके अंदर एक नई लहर सी आ गई थी और वो कमरे के अंदर उसने उछलकूद मचाना शुरू कर दिया in the process he banked against furniture upset flowerpots and created general havoc अब जो पीटर था जो बिली थी वो अपनी जो उथल पुथल कर रही थी तो उसमें वह कभी furniture से टकरा रही थी तो कभी flowerpots से टकरा कर उसको तोड़ दिया उसने एक छोटा सा तुफान खड़ा कर दिया था next Peter rose on his hint past and friends around in a frenzy of enjoyment अब जो पीटर बिली थी उसने अपने पीछे के पाऊं को पंजो को उठाया और एक खुशी की लहर से जूम उठी then with his head over his shoulder he gave voice to his complete happiness उसके बाद उसने अपने shoulder से उपर अपने सर को उठाकते हुए एक बहुत जोरदार खुशी की आवाज निकाली जैसे की उसको बहुत आनंद आ रहा हो he went tearing around the room again spreading chest and destruction in his path अब वै आगे बढ़ते हुए कमरे में जो भी उसके रास्ते में आ रहा था उस सभी को उठल पुठल करते हुए उनको फारते हुए ववाह से आगे निकल गई बिटा बाकी कहां next वीडियो में या फिर अपनी online class में rate करेंगे तब तक के लिए आप chapter rate कीजिए ओके students बाबाई